अगर मा सरस्वती का संपूर्ण ज्यान प्राप्त करना है तो इस विडियो के अंत तक बने रहिए। सनातन धर्म में देवी सरस्वती को विद्या बुद्धि ज्यान वविवेक की देवी माना गया है। मा सरस्वती को वीणा की देवी भी कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि देवी सरस्वती ने ही पूरी दुनिया में स्वर भरे है आपने अक्सर लोगों को कहते सुना होगा कि हमारे जुबान पर कभी कभी सरस्वती बैठती है और वह जो हम बोलते हैं वह उस बात को सच करती है इसलिए सलाह दी जाती है कि हमेशा शुब शुब ही बोलना चाहिए ऐसा माना जाता है कि 24 घंटे में एक बार मा सरस्वती हर व्यक्ती की जुबान पर जरूर आती है और उस दौरान व्यक्ती के द्वारा बोली गई कोई भी बात सच हो जाती है कई लोगों को काली जुबान वाला कहा जाता है क्योंकि उनके द्वारा कही गई अधिकतर बुरी बातें सच होने लगती है वहीं दूसरी और किसी के द्वारा कही गई अच्छी बातें सच होती है अधिकतर देखा जाता है कि जो व्यक्ति हमेशा नकारात्मक बातें करता है उसके साथ नकारात्मक चीजें अधिक होती है जीब पर कब बैठती हैं सरस्वतीमा भारतिय परंपरा में सुबह तीन बजे के बाद ब्रह्म महुर्थ शुरू हो जाता है एसा माना गया है कि प्रात गाल 3.10 से 3.15 का समय सर्वत्तम है इस दोरान अगर आप हर रोज अपने मन की कामना बोलें तो आपकी वहिच्छा जरूरपूरी होती है वहीं प्राता काल 3.20 से 3.40 मिनट के बीच भी मां सरस्वती जीब पर विराजमान होती है माना जाता है कि इस समय बोला गया हर वाक्य मा सरस्वती की जुबान से बोला गया माना जाता है और वह हर इच्छा पूरी करती है मा सरस्वती से क्या मांगना चाहिए कुछ भी मांगने से पहले ईश्वर का धन्यवाद करना जरूरी है उसके बाद आपके जीवन में जो भी समस्या चल रही है उसे कहते हुए उसका समाधान मांगे उदाहरण के तौर पर आप कह सकते हैं कि मेरी सैलरी बढ़ कर इतनी हो जाए सरस्वती मां से ऐसी चीज ही मांगे जो पूरी हो सके